जूता खाता, लात खाता। फिर मैंने यस, बाहर का दरवाज़ा बंद कर दिया, जाने नहीं देंगे, गाड़ी यहाँ से जाएगी नहीं।
दरवाजा लगा दिया था।
और फिर उसके बाद वहाँ का जो हाँ पिताजी गाली गलौज, वो हमारे प्राइवेट पार्ट पर हाथ दे देते हैं।
मनु मनु उसके पिताजी।
क्यों? महिला हूँ, एक कमज़ोर महिला हूँ, पत्रकार हूँ, आया नहीं, कोई कुछ नहीं हुआ। अब चार महीने के बाद एक कंट्रोवर्सी हुई कि उसने शादी कर ली, तो फिर तीन दिन पहले पत्रकार के साथ मारपीट हुआ, लत्तम जुत्ती हुई, लाठी लठौवल, गाली गलौज कि आप बेवकूफ़ हैं क्या?
बस दो शब्द में ही उनको गुस्सा आ गया।
हाँ नहीं, बेवकूफ़ हैं क्या?
अच्छा
एक छोटा सा हमने कहा कि आप बेवकूफ़ हैं क्या, आप सबके सामने ऐसे कर रहे हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं umeed bharat, मैं हूं वकील कुमार बादल। देखिए, aarti और छोटू का मामला काफ़ी सुर्खियों में अभी भी बना हुआ है, पहले भी बना हुआ था। लोग युवा जो है, जो लोग कहते हैं कि हम प्यार करते हैं वगैरह वगैरह, जो चीज़ वो बोलते हैं, एक आइकॉन बना के रखी थी aarti को। देखिए, aarti और छोटू का जो मामला है वो कहीं ना कहीं बीच में सही तरीके से अ, ब- अ, फंसा, मतलब कि कहा जाए तो बचा ही नहीं कुछ, लेकिन उसके बीच में एक aarti फिर से एक नौटंकी फिर से खड़ा कर दी। देखिए, पहले वो मीडिया को बुलाती है और मीडिया को बुला के मीडिया को बुला के वो फिर से मीडिया सब मीडिया जब सवाल करते हैं तो मीडिया के सवालों पे भड़क जाती है। देखिए, जब सवाल पे आप कंफर्टेबल महसूस न करें तो फिर बुला बुलाते क्यों हो, यही बात एक सवाल हो जाता है। देखिए, पत्रकार के साथ में कुछ दिन पहले ही एक बदसलूकी हुआ था। उस बदसलूकी को मैं बताता हूँ। उन उस बदसलूकी एक पत्रकार, देखिए, एक समाज सेवा करने वाली एक babita mishra थी, एक समाज सेवा की भी भावना है और समाज सेवा करती भी है। खासकर उनको देसवा एक news है, news चैनल है, उनकी ब्रांच एम्बेसडर भी उनको बनाया गया है। देखिए, समझ सकते हैं कि समाज सेवा करने वाले लोगों के बीच में ऐसी कोई भावना नहीं हो सकती। ये चीज़ आप भी मानते हो और मैं भी मानता हूँ, दुनिया भी मानती है कि समाज सेवा करने वाले लोगों के बीच में ऐसी कोई भावना नहीं होती। लेकिन एज ए एज ए पत्रकार बन के गई थी कि आखिर सवाल क्या कुछ किया जाए। लेकिन ब, ब, मैं बता दूं आपको कि aarti ब- babita mishra जी से खुद कॉल करके ये बात हुई थी कि मेरी एक प्रॉब्लम है, मेरी एक समस्या है, वो आप खुद आके मेरे परिवार वालों से आप बात करिए। उस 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 मसले को लेकर बात करने के लिए गई थी और वहाँ पे हुआ था कि उस दिन पीसी रख, रखा गया। उस पीसी में as a as a journalist PC अपना लोगों का भी लगा रखी और उसमें सवाल लोगों ने अपना अपना तरीके से रखा और babita mishra जी भी अपने सवाल को रखे। फिर पता नहीं क्या कुछ हुआ, बातें वो भड़क गई। वह हमारे साथ में बात करने के लिए babita mishra जी मैं खुद अ, हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे बात करेंगे। मैडम जी, पहले हमारे चैनल पे स्वागत करते हैं आपका।
Thank you so much.
जी, umeed bharat।
आपके क्या नाम है? umeed bharat को धन्यवाद। आप सच उगा-, उजागर करें, यही उम्मीद मैं रखती हूँ।
मैम ये जानना चाहती है पूरे अभी मीडिया में जो खबरें बनी हुई है कि एक पत्रकार के साथ में जिस तरह से बलूकी बदसलूकी किया है, खास करके महिला पत्रकार के साथ बदसलूकी किया गया। अभी तो बात करूं तो बहुत सारे पत्रकार दो दिन पहले भी एक प्रेस वार्ता की, जब जब प्रेस वार्ता की मीडिया ने जब जब सवाल किया पत्रकार के ऊपर भड़क गए। उनके पत छोटू जो है, वो, सॉरी aarti जो है, उनका पति जो है वो भड़क जाते हैं। कभी उमेश यादव उनके ससुर हैं वो भड़क जाते हैं। अब समझ में नहीं आता, पहले aarti मीडिया को बुलाती हैं और मीडिया जब सवाल करता है तो भड़क जाती हैं, यही समझ में नहीं आता। लेकिन एक सवाल यहाँ पे है कि पत्रकार बन के गई थी एज ए babita mishra जी, क्या कुछ सवाल आपने किया जो भड़क गए इस तरह का?
अ, पहले तो मैं बता दूं कि मैं पत्रकार के साथ साथ मैं इस deswa news के ब्रांड एम्बेसडर भी हूँ और एक समाज सेवी भी हूँ।
जी जी।
उस नाते कहीं ना कहीं हम आज ये 25 तारीख की घटना है, शायद उन लोगों ने शादी करी थी और मेरे चैनल ने भी aarti का जो आप वीडियो देख रहे होंगे, जो कंट्रोवर्सी चल रहा था, मेरे चैनल ने भी उसको पॉजिटिव ही दिखाया था कि एक बेटी के साथ ऐसा नहीं, एक लड़के के साथ। आज भी हमें छोटू की हत्या का दुख है बहुत ज़्यादा, और मैं चाहती हूँ कि उसको इंसाफ मिले। लेकिन मैं 25 तारीख की घटना, जब ये इन लोगों ने शादी करा, जब शादी हुई तो जब ये, कुछ दिन की, 3-4 दिन पहले की बात है, इन लोगों ने पत्रकार पर हमला किया था, डंडे से गाली गलौज करा था। तो बहुत सारे लोग मेरे चैनल पे फ़ोन कर रहे थे और कह रहे थे कि मैम आप जाइए और अपनी बातों को रखिए कि आखिर हुआ क्या था। हम लोगों का भी मकसद होता है कि सच्चाई जानना, पत्रकार हैं तो सच्चाई जानेंगे, और अधिकार आप मेरा है तो आपको बाइट देना है नहीं देना है, भगा देना है, वो आपका प्रॉब्लम है, लेकिन हम तो पूछेंगे सवाल। क्योंकि हमारे पत्रकार भाई पर हमला हुआ था और पत्रकार इसी वजह से मैं गई थी। जब हम वहाँ गए तो वहाँ उस उन लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करा। प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहुत सारे यूट्यूबर थे, ब्लॉगर थे, कुछ चैनल भी होंगे, तो हमने भी अपने चैनल का वो लोगो रखा। और चूँकि मैं एक महिला हूँ, मेरी आवाज़ पतली है, और उन वो पता नहीं उमेश यादव जी को सच्चाई सुनने की आदत नहीं है। वो हमारे फादर के समान हैं। हम जब पहली दफ़ा मिले थे, मैंने उनका, उनको, उनको पैर भी छुआ था, चूँकि वो छोटू के फादर पहले नहीं, वो एक बुजुर्ग हैं और गांव समाज में बुजुर्ग को पैर छुआ जाता है, जो हमारे यहाँ का संस्कार है, और हम वहीं के बच्चे हैं, बगल के ही बच्चे हैं हम भी, हम पैर छूते हैं अपने से बड़ों का। तो इस बार भी जब मैं गई तो मुझे उम्मीद था कि मैं कोई सवाल करूँगी तो वो जवाब देंगे, जब हम वहाँ गए तो हमने देखा कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस बोले कि भाई आरती छोट, आरती और छोटू बोलते हैं, आरती और मोनू को मैं मन्नू उसको बैठा लेता हूँ। तो वो बैठा रहे थे, लेकिन वो सिर्फ नाम का था और डिक्टेटरशिप जिनको कहते हैं वो खुद कर रहे थे। मतलब तो हमने कहा कि भाई हमारी सवाल तीखी होगी और आपको जवाब देना है दीजिएगा, नहीं देना होगा तो आप नेक्स्ट कर दीजिएगा।
हम्म।
बाकायदा आप वीडियो में भी देखे होंगे, बहुत सारे चैनल अपने व्यू पाने के लिए या सब्सक्राइब लेने के लिए कट कट करके दिखाते हैं। आप देसवा न्यूज़ का पूरा आप जाइए, आपको लाइव पूरा दिख जाएगा कि आखिर में हुआ क्या था। हम्म, सब अपना व्यू और ये सब बटोरने के लिए किसी की छवि को नुकसान करते हैं। वो खुद मीडिया हैं, उनको ये समझ में नहीं आता कि तीन दिन पहले आपके साथ मारपीट हुई थी, आपको धक्का मुक्की किया गया था, गाली गलौज हुई थी, आपने FIR नहीं की। हम लोग ज़बरदस्ती थोड़ी ना जाते किसी के यहाँ, हम आप बुलाते हो तभी हम जाते हैं।
हम्म।
और जहाँ लोग हम लोगों की ज़रूरत होती है, लोग हमारा इस्तेमाल करते हैं। और जब हम उनकी नेगेटिव बात पूछते हैं और जब ये धक्का धुक्की के मामले को सवाल लेके खड़े होते हैं तो वो लोग उंगली हम पे ही उंगली उठाते हैं।
हम्म। आप वहाँ एक सवाल खड़ा कर रही थी, अ, आरती, आरती से आप पूछ रही थी कि मैंने, अ, आप हमें मुझे, आप मुझे बुलाया था या मैंने आपको बुलाया था, ये क्या?
जी आ, ये मैटर है तीन महीने पहले का।
हम्म।
क्योंकि देसवा न्यूज़ में हमेशा बहुत सारे लोग अपनी जो दुख देसवा न्यूज़ के माध्यम से बहुत सारे कॉल्स आते हैं कि मैम हमारे साथ ये हुआ है, वो हुआ है।
हम्म।
चूँकि मैं ब्रांड एम्बेसडर हूँ, मैं लोगों के लिए काम करती हूँ, तो मैं उन लोगों के लिए जाती हूँ, उनकी हेल्प करती हूँ। आरती ने तीन महीने पहले हमें कॉल किया तो मैं किसी के नंबर को नहीं देखती, मैं झट से उठा लेती हूँ। और जो लोग भी बोलते हैं मैं उनको कहती हूँ कि प्लीज़ रिप्लाई कर दिया करो, ताकि लोग उम्मीद से कॉल करते हैं हमारे पास। आजकल लोग थाने में कम करते हैं और न्यूज़ चैनल पे लोग ज़्यादा ट्रस्ट करने लगे हैं और वो बाकायदा फ़ोन कर देते हैं, ये हुआ। तो मैं लोगों को भी कहती हूँ कि कम से कम रिस्पॉन्स दे दिया करो। तो हम्म हाँ, ये बताना चाहूँगी मैं।
मैडम सवाल क्या था ये बता दीजिए, सवाल क्या था आपका?
आरती ने कॉल किया, उसका एक तेरह साल का भाई था, उस वक्त तीन महीने पहले की बात है, वो जेल जाने वाला था।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ, तो वो बहुत बौखलाई हुई थी, बहुत रो रही थी। तो हमने बोला कि भाई कौन? तो बोला कि हम आरती बोल रहे हैं। तो हमने पूछा क्या बात है, इतना क्यों रो रही हो? तो उसने अपनी सारी बातें बताई, रोने लगी, मेरा भाई निर्दोष है, तेरह साल का है, वो सुपरविजन में उसका नाम नहीं कटा है। तो हम बोले तो ये तो आपकी फैमिली मैटर है, आप फैमिली आप उमेश यादव जी से बोलिए, वो कटवा देंगे और ये तो सेकेंडरी चीज़ है, हो जाएगा। बोला नहीं नहीं हम नहीं बात कर सकते।
नाम तो खुद दी थी वो, तो फिर अ, अच्छा।
नहीं, उन्होंने कहा कि हम नहीं दिए थे, उमेश, उमेश जी उनके जो ससुर है उन्होंने नाम दिया कि हमसे पोलाइटली हाँ हाँ सॉरी कह रही थी। वो जानती थी कि मेरे पास उसके रिकॉर्डिंग्स है, मैं कभी किसी को कॉल नहीं करती, वो खुद कॉल करती है। लेकिन कॉल इसलिए करती थी कि उसका भाई निर्दोष है, आप आके फिर हमने आज तक उसकी कोई तीन महीने के बाद मैंने एक कॉल नहीं उठाया। इसलिए नहीं उठाया कि भाई उनके घर का मुद्दा है ना, मैं क्यों परूँ। फिर मैं जब जाती हूँ और जब प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म हो जाता है तो आप क्या करते हैं?
हम्म।
आप ये करते हैं कि जो मन्नू है उनका हस्बैंड, वो हमारे प्राइवेट पार्ट पर हाथ दे देते हैं। क्यों? महिला हूँ, एक कमज़ोर महिला हूँ, पत्रकार हूँ, लेकिन महिला तो कमज़ोरी होती है ना। आप मैं
पीसी के बाद, पीसी के बाद फिर, फिर क्यों भड़के थे?
पीसी
फिर क्यों भड़क गए ऐसे, मतलब आपसे बदसलूकी क्यों कर दिया?
नहीं, वो ये आप, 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 आप देख लीजिए ना जाके, वो कह रहे हैं कि बबीता पागल है, बबीता कमीनी है।
हम्म।
मतलब एक बाप अपनी बेटी को कैसे, आप कहते हैं कि बाप हूँ मैं, तो एक बाप अपनी बेटी को कोई गाली बकता है क्या? आप, आप जाइए, आप सुनिए, हमारे संस्कार में ऐसा नहीं है कि मैं किसी को गाली बकूँ। मैंने आज तक मेरी जुबान से अगर गाली बकी निकली होगी तो आप जो कहेंगे मैं वो कर दूंगी।
मतलब उसके पि-, उनके पिताजी बोल रहे थे, अ, इस तरह के, अ, शब्द बोल रहे थे और वो आए धक्का मार दिए, और धक्का भी मारना था तो ऐसे मतलब इस तरह से नहीं मारा।
वहाँ हाँ हाँ वो नहीं भारे, वो धक्का नहीं, वो गाली गलौज कर रहे थे।
अ, मोनू, मोनू, हाँ, और उधर से मोनू आया धक्का मार दिए।
हाँ, लेकिन उधर से मोनू आया, एकदम आवेश में आया कि उस जिस तीन दिन पहले जिसने वो वाकया किया था, पत्रकार के साथ लत्तम जुत्ती किया था, वो सह गए थे।
हम्म।
उसने सोचा कि भाई महिला है, इसी के बहाने इसको ये टच भी कर लेंगे और फिर इसको धक्का देके गिरा भी देंगे तो हम तो हमको कोई बोलने वाला नहीं है, क्योंकि हम महिला हैं भाई, थोड़ा सा कमज़ोर है, आप धक्का भी दे कुछ, कुछ भी कर दीजिएगा, मर भी जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा। हम्म।
इतनी गर्मी, सिर्फ एक बुद्धू हमने कहा इतनी गर्मी हो गई, बेवकूफ़ का बुद्ध कि आप बेवकूफ़ हैं क्या?
बस बुद्धू शब्द में ही उनको गुस्सा आ गया।
हाँ नहीं, बेवकूफ़ हैं क्या? एक छोटा सा हमने कहा कि आप बेवकूफ़ हैं क्या, आप सबके सामने ऐसे कर रहे हैं, तो क्या हम गाली बक दिए?
अच्छा, बेवकूफ नहीं।
बेवकूफ़ सब गाली होती है, तो आप हमें जेल दे दीजिए, क्या दिक्कत है। लेकिन आपने जो मेरे साथ किया, आप मुझे थप्पड़ मार देते तो इत, इतना चोट नहीं लगता। आपने थप्पड़ नहीं मारा, आपने मेरे जहाँ मान सम्मान होता है उस पर हाथ डाल दिया। आप समझ सकते होंगे कितनी दफ़ा कहूँ।
फिर मैं और और तो और दरवाज़ा बंद कर दिया, आप यहाँ से नहीं जा सकती, यानी कि मेरा लाश जाता, जितना मीडिया वाला था वो मर जाता, थप्पड़ जूता खाता, लात खाता। फिर मैंने यस, बाहर का दरवाज़ा बंद कर दिया, जाने नहीं देंगे, गाड़ी यहाँ से जाएगी नहीं।
दरवाजा लगा दिया था। हम्म।
और फिर उसके बाद वहाँ का जो हाँ पिताजी गाली गलौज जो करना था, क्योंकि भाई देहाती लोग हैं और वो लोग गाली गलौज करना जानते हैं, और हम देहा हम ऐसे परिवर परवरिश में नहीं पले हैं जहाँ की गालियाँ सुनी जाती है।
मनु मनु उसके पिताजी। हम्म।
जब वो अपने बहू के साथ धक्का मुक्की कर सकते हैं, जब वो अपने सास पत्नी के साथ धक्का मुक्की कर सकते, तो हम कौन खेत का मूली हैं? हम तो बाहर के लोग हैं, कौन सा इंटीमेसी होगा? बस नहीं, हमने थाना को फिर फ़ोन किया,
लोग तो लोग तो बहू को टच भी नहीं करते सोचना। अच्छा चलिए, अब अब क्या आप जो ठीक है पत्रकार के पत्रकार के साथ बदसलूकी हुआ उसको जानने के प्रयास में गए थे, तो आपके साथ में भी बदसलूकी हुआ, आपने क्या कार्रवाई किया इसके लिए?
हमने FIR करी है।
FIR करी है कहाँ पे?
जी, हमने भरगामा में FIR की है।
हम्म, हम्म,
वहाँ के एसएचओ से हमने कहा, उन्होंने FIR किया है।
हम्म,
चूँकि पत्रकार पे हमला होना, आज के आज आप देखिए कि कहा जाता है कि पत्रकार को धमकाना भी एक जुर्म है।
हम्म।
पचास हज़ार का, हाँ हाँ, अब आप पत्रकार पे हमला करो, भी महिला पत्रकार के के प्राइवेट पार्ट को छू रहे, वो वो हम बर्दाश्त नहीं कर सकते।
सुप्रीम कोर्ट भी दिया है इसके ऊपर। गलत सेंस से छूने के प्रयास किया, मतलब ये वही तो।
आप देख सकते हो वहाँ तो होगा ही ना। हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा, मैं हम बिहार के बेटी हैं, ऐसा नहीं है, और संस्कार हमारे रगों में है। बस आपसे उम्मीद करूँगी जो सच्चाई है, जो लोग वीडियो को व्यू लगाने के लिए काट काट के दिखाना चाहते हैं, तो वो वो वीडियो मत देखिए। आपको देखना है, जो सच देखना है तो आप देसवा न्यूज़ के सब लाइव चल रहा है, वहाँ जाके देख लीजिए, और सच और झूठ का पता वहाँ चल जाएगा।
चलिए तो बहुत सारे किया पत्रकार के साथ में, सब पत्रकार उस तरह का नहीं होते, कोई ना कोई सबक तो सिखाने के लिए जाएगा, क्योंकि एक नाना पाटेकर का वो अभिनेता जो है उनकी वर्ड एक आप जानते ही होंगे कि एक दिन खामोशी ये बुजदिली आपकी बच्चों के लिए, आपके परिवार के लिए, आपके समाज के लिए रोना बन जाएगी। ये बिल्कुल, ये बिल्कुल रोना बन जाएगी अगर हर दिन खामोश आप रहे तो। ये खामोशी बिल्कुल सहा नहीं जाएगा। और ये पत्रकार मैम जो babita mishra जी, तो इन्होंने साफ तौर पे कहा कि जिस तरह से इनके साथ में बदसलूकी किया गया, इन्होंने FIR दर्ज किया और सबक सिखाया कि आए दिन होने वाले ऐसे पत्रकारों के साथ में जिस तरह से बदसलूकी करती है aarti और उनके पति जो है मनु, क्योंकि बुलाते पहले मीडिया को, जब मीडिया सवाल करता है तो फिर इस तरह के मतलब बदसलूकी किया जाता है। बाकी आप लोग क्या, आप लोग की क्या प्रतिक्रिया है इस वीडियो के माध्यम से, वो प्रतिक्रिया जरूर दें। मैं आपकी प्रतिक्रिया का प्रतीक्षा जरूर करूंगा। बाकी देखते रहिए umeed bharat, मैं हूं वकील कुमार बादल। धन्यवाद।